प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो your fate.
नमस्कार, साप्ताहिक राशिफल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आपका आने वाला सप्ताह कैसा बीतेगा। ये सप्ताह बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि सप्ताह शुरू होगा रविवार से और शनिवार को समाप्त होगा और रविवार से ठीक दो दिन पहले चंद्र ग्रहण पड़ा है, यानी 5 मई को चंद्र ग्रहण पड़ा है और 7 मई से रविवार से आपका ये सप्ताह शुरू हो रहा है। तो चंद्र ग्रहण के बाद चंद्र ग्रहण का प्रभाव अमूमन 15 दिनों तक रहता है, तो चंद्र ग्रहण के प्रभाव के बीच में ये सप्ताह आ रहा है। सबसे पहले आपको ग्रहों की स्थिति बता देते हैं। मेष राशि में बैठे हुए हैं सूर्य, राहु, बृहस्पति और बुध, और मिथुन राशि में बैठे हुए हैं दो ग्रह, मंगल और शुक्र। तुला राशि में केतु बैठे हैं, वृश्चिक राशि में चंद्रमा बैठे हैं। चंद्रमा आपको पता है कि सप्ताह में हर दो दिन में, सवा दो दिन में राशि बदलते रहते हैं, तो अगली वृश्चिक के बाद फिर धनु में जाएंगे, फिर मकर में जाएंगे, इस तरीके से राशि बदलते जाएंगे। और कुंभ राशि में बैठे हुए हैं शनिदेव। तो ये तो ग्रहों की स्थिति हो गई। अब आइए जानते हैं आपका सप्ताह कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात मेष राशि की। मेष राशि का स्वामी मंगल मिथुन राशि में है और मेष राशि में चार ग्रह बैठे हैं, बृहस्पति, सूर्य, राहु और बुध। मेष राशि वालों को इस सप्ताह कार्य क्षेत्र में तरक्की के अवसर मिलेंगे, आपका कॉन्फिडेंस अच्छा रहेगा, पराक्रम बढ़ा हुआ रहेगा और समय का अच्छे तरीके से उपयोग करके आप काम करेंगे तो ये सप्ताह अच्छा लाभ दिलाने वाला होगा। स्वभाव में ईगो को हावी ना होने दें, खास करके सप्ताह के पहले चार दिनों पर इस बात का बहुत ख्याल रखना है, ईगो ना हावी होने दें, क्रोध से बचें और उधार लेन देन से बचें। किसी से पैसा उधार ना लें, जितना आपका बजट है उतने में ही काम करें तो बहुत अच्छा रहेगा। यदि कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना है तो बृहस्पतिवार के दिन इस सप्ताह आप ले सकते हैं। लंबी दूरी की यात्रा से बचें। मेष राशि वाले अपने खान पान का ख्याल रखें। कोशिश करें कि किसी बात को लेकर किसी से खटपट ना होने पाए, यानी वाणी पर इस सप्ताह विशेष रूप से नियंत्रण रखें। भाग्य का सपोर्ट इस सप्ताह आपको अच्छा प्राप्त होगा। शुभ रंग होगा आपके लिए हल्का लाल और उपाय इस सप्ताह प्रतिदिन नमः शिवाय नमः शिवाय इस मंत्र का 108 बार जाप करें तो आपका पूरा सप्ताह बहुत अच्छा बीतेगा। बारी आ गई है वृष राशि की। वृष राशि का स्वामी शुक्र मिथुन राशि में बैठा हुआ है। वृष राशि वालों के घर में सुख बढ़ेगा, प्रॉपर्टी में निवेश की योजना बनेगी। खर्च भी सुख सुविधाओं पर होगा। वृष राशि वालों को अपने परिवार को थोड़ा और वक्त देना होगा, रिश्तेदारों के साथ घुलने मिलने का समय होगा। वृष राशि वाले अपना काम समय पर पूरे करें तो इस सप्ताह बहुत अच्छे रिजल्ट आपको प्राप्त होंगे। कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना है तो आप शुक्रवार के दिन ले सकते हैं। शुभ रंग होगा आपके लिए क्रीम कलर और उपाय वृष राशि वाले इस सप्ताह प्रतिदिन नियम बना करके गायत्री मंत्र का एक माला जाप करें तो पूरा सप्ताह आपका बहुत अच्छा बीतेगा। बारी आ गई अब मिथुन राशि की। मिथुन राशि का स्वामी बुध मेष राशि में बैठा हुआ है और मिथुन राशि में मंगल और शुक्र बैठे हुए हैं। मिथुन राशि वाले अपने पराक्रम को बढ़ा दें। इस सप्ताह धन लाभ होगा। जो लोग जॉब कर रहे हैं उनको प्रमोशन के अवसर मिलेंगे। कार्यक्षेत्र में आपकी स्थिति अच्छी होगी। बस ईमानदारी से मेहनत से काम करने का समय है। मिथुन राशि वाले किसी से बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर कोई बड़ा वादा ना करें। धैर्य से अपना काम करते रहें। उतावलापन किसी काम में दिखाना उचित नहीं होगा। इस सप्ताह यदि कोई बड़ा फाइनेंशियल डिसीजन लेना चाहते हैं तो बुधवार के दिन ले सकते हैं। इस सप्ताह के पहले तीन दिन आपके लिए अच्छे धन लाभ कराने वाले होंगे। शुभ रंग होगा आपके लिए हल्का लाल और उपाय प्रतिदिन भगवान गणेश की आरती करें। कर्क राशि। कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा सप्ताह की शुरुआत में वृश्चिक राशि में बैठा हुआ है। मन थोड़ा सा विचलित रहेगा। अधीर ना हो, धैर्य ना खोएं, धैर्य रखें, जल्दबाजी में कोई फैसला ना करें। हर काम धैर्य से सोच समझ कर करना है, अपने घर परिवार वालों से सलाह ले लें। यदि कर्क राशि वाले अभी जॉब बदलने का मन बना रहे हैं तो अभी रुक जाएं, अभी कोई बड़ा फैसला ना लें। कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना है, कोई बड़ा काम करना है तो बृहस्पतिवार के दिन कर सकते हैं। इस सप्ताह सावधानी से, धैर्य से काम आपको करना होगा। खासकर पैसे के लेन देन में बहुत सावधानी बरतें। अनजान लोगों से सावधान रहें, वो धोखा दे सकते हैं। सप्ताह के पहले चार दिन बहुत सतर्क रहने की आवश्यकता है। सप्ताह का जो उत्तरार्ध का समय है, यानी सप्ताह के चार दिन के बाद के जो समय है वो आपके लिए अच्छे होंगे। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, प्रतिदिन आप माँ दुर्गा की आरती करें, दुर्गा चालीसा का पाठ करें, माँ दुर्गा से निवेदन करें कि आपके जीवन में जो टेंशन है, परेशानी है, उसको दूर करें, तो माँ दुर्गा की कृपा से आपके काम बनेंगे।
सिंह राशि। सिंह राशि का स्वामी सूर्य मेष राशि में बैठा हुआ है। सिंह राशि वालों का मान सम्मान इस सप्ताह और बढ़ेगा। सप्ताह के पहले तीन दिन बहुत व्यस्तता वाले होंगे, किसी काम में आप बिजी रहेंगे, सीनियर अधिकारियों से सहयोग मिलेगा, घर परिवार वालों से भी सहयोग मिलेगा और जो मन की टेंशन है वो दूर होगी। ये सप्ताह आपके लिए अनुकूल है कार्य क्षेत्र में तरक्की के हिसाब से। जिन लोगों को जॉब में प्रमोशन बहुत दिनों से नहीं मिला है तो प्रमोशन के योग भी आपके लिए इस सप्ताह बन रहे हैं। सिंह रा-, राशि वालों के लिए सलाह ये है कि क्रोध से बचें, अपने स्वभाव में किसी भी तरह का रूखापन ना दिखाएं, सबसे प्रेम से बातचीत करें। कोई महत्वपूर्ण फैसला लेना है तो बृहस्पतिवार के दिन ले सकते हैं। शुभ रंग होगा आपके लिए पीला और उपाय प्रतिदिन नियम बनाकर भगवान सूर्य को जल अर्पित करें तो सप्ताह बहुत अच्छा बीतेगा। बारी आ गई अब अगली राशि कन्या राशि की। कन्या राशि का स्वामी बुध मेष राशि में बैठा हुआ है। कन्या राशि वालों को कार्य क्षेत्र में अपनी मेहनत को बढ़ाना होगा, योजना बनाकर काम करने का समय है। कन्या राशि वाले बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में कोई फैसला ना करें। जो लोग बिजनेस करते हैं व्यापार में तरक्की के अवसर मिलेंगे, लेकिन धैर्य बनाकर रखना होगा। परिवार में किसी भी तरह की कलह न बढ़ने पाए, इसका ध्यान कन्या राशि वालों को विशेष रूप से रखना चाहिए। सप्ताह के आखिरी तीन दिन बड़े महत्वपूर्ण होंगे, उसमें कोई शुभ सूचना आपको मिल सकती है। शुभ रंग होगा आपके लिए लाल रंग और उपाय इस सप्ताह प्रतिदिन नियम बना करके आप भगवान गणेश जी की आरती करें तो पूरा सप्ताह बहुत अच्छा बीतेगा।
इस एड को स्किप करना तो बहुत मुश्किल है, पर लाइफ की प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन ढूंढना आसान। प्रॉब्लम से सोल्यूशन तक, एस्ट्रो तक, नो योर फेट।
बारी आ गई अब तुला राशि की। तुला राशि का स्वामी शुक्र मिथुन राशि में बैठा हुआ है। तुला राशि वाले इस सप्ताह कोई अच्छी खबर प्राप्त करेंगे। कहीं दूर से कोई अच्छी सूचना मिलेगी, आपके काम जो रुके हुए थे वो बनेंगे। घर परिवार वालों से सपोर्ट मिलेगा। सेहत का विशेष रूप से ख्याल रखना होगा, अपने खान पान का ख्याल रखिएगा। खासकर सप्ताह के आखिरी तीन दिनों में बहुत अलर्ट रहने की आवश्यकता है। यदि कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना है तो तुला राशि वाले शुक्रवार के दिन ले सकते हैं। कार्य क्षेत्र में स्थिति आपकी ठीक रहेगी। बस किसी भी काम में आलस्य ना दिखाएं, अपने काम समय पर पूरे करें। शुभ रंग होगा आपके लिए सफेद और उपाय शुक्रवार के दिन गरीब कन्याओं को खीर का प्रसाद बांटें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा।
बारी आ गई अब वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल मिथुन राशि में बैठा हुआ है। वृश्चिक राशि वालों को धन लाभ के अवसर इस सप्ताह मिलेंगे। अपने स्वभाव में नेगेटिव विचारों को हावी ना होने दें। पॉजिटिव सोच के साथ काम करने का समय है। ये सप्ताह आपके मान सम्मान को बढ़ाने वाला है। सप्ताह के पहले तीन दिन बहुत अच्छे होंगे, लाभ कराने वाले होंगे। बस आप अपने काम को लेकर के बहुत एक्टिव रहिएगा। कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना है तो आप मंगलवार के दिन ले सकते हैं। शुभ रंग होगा केसरिया और उपाय प्रतिदिन हनुमान चालीसा का पाठ करें। बारी आ गई अब धनु राशि की। धनु राशि का स्वामी बृहस्पति मेष राशि में विराजमान है। धनु राशि वालों को इस सप्ताह हर काम संभल कर करना होगा। घर परिवार वालों से किसी बात को लेकर उलझे नहीं, यानी किसी के साथ खटपट ना होने पाए घर परिवार में, इस बात का ख्याल रखिएगा। सेहत के मामले में लापरवाही ना करें। धनु राशि वाले कोई अगर दवाई ले रहे हैं तो समय पर लेते रहें। सप्ताह के आखिरी तीन दिनों पर आपको स्वास्थ्य को लेकर के बहुत सावधान रहना होगा। स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा। लंबी दूरी की यात्रा से इस सप्ताह धनु राशि वाले बचें। करियर के मामले में कोई परेशानी नहीं, करियर आपका ठीक चलता रहेगा। शुभ रंग है आपके लिए हल्का पीला और उपाय प्रतिदिन नमः शिवाय नमः शिवाय इस मंत्र का जाप करें तो बहुत राहत मिलेगी। बारी आ गई अब मकर राशि की। मकर राशि का स्वामी शनि कुंभ राशि में विराजमान है। मकर राशि वाले अपने घर परिवार को लेकर बहुत ज़्यादा टेंशन ना लें। अपना पूरा फोकस अपने काम पर लगाना होगा। इस सप्ताह के आखिरी चार दिन लाभ कराने वाले होंगे। अधीर ना हो, बेचैन ना हो, व्याकुल ना हो, धैर्य से अपना काम करते रहें। कोई फाइनेंशियल डिसीजन लेना है तो आप शुक्रवार के दिन ले सकते हैं। मकर राशि वालों के लिए सलाह ये है कि अनजान लोगों पर बहुत ज़्यादा भरोसा ना करें। जो भी सलाह लेनी है अपने घर परिवार के लोगों से लेकर के फैसले करें। शुभ रंग होगा आपके लिए सफ़ेद और उपाय प्रतिदिन गायत्री मंत्र का एक माला जाप करें। कुंभ राशि। कुंभ राशि का स्वामी शनि कुंभ राशि में ही विराजमान है। कुंभ राशि वालों को इस सप्ताह अपने सीनियर अधिकारियों से सपोर्ट मिलेगा। यदि आप बिजनेस करते हैं तो व्यापार में किसी की सलाह से तरक्की के अवसर प्राप्त होंगे। अपने काम पर ध्यान देने का समय है। खर्चों को कंट्रोल में रखिएगा, बजट के बाहर ना जाने पाएं। सप्ताह के मध्य का समय आपके लिए अनुकूल होगा। खासकर बुधवार से लेकर के शुक्रवार तक का समय लाभ कराने वाला होगा।
कुंभ राशि वालों को यात्रा से लाभ के योग बन रहे हैं। शुभ रंग होगा आपके लिए आसमानी और उपाय इस सप्ताह प्रतिदिन आप हनुमान चालीसा का पाठ करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। बारी आ गई अब मीन राशि की। मीन राशि का स्वामी बृहस्पति मेष राशि में बैठा हुआ है। मीन राशि वालों के लिए प्रॉपर्टी खरीदने का योग बन रहा है। घर परिवार वालों से सपोर्ट मिलेगा। अपनी वाणी का प्रयोग सोच समझ कर करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। किसी भी काम में आलस्य दिखाना उचित नहीं होगा। इस सप्ताह के पहले चार दिन लाभ कराने वाले होंगे। मीन राशि वालों के लिए अपने हेल्थ को लेकर के अलर्ट रहने का समय है। शुभ रंग होगा पीला और उपाय प्रतिदिन भगवान विष्णु के मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जाप करें तो आपका पूरा सप्ताह बहुत अच्छा बीतेगा। साप्ताहिक राशिफल में आज बस इतना ही। अगले सप्ताह फिर होगी आपसे मुलाकात। देखते रहें एस्ट्रो तक। नमस्कार।
एस्ट्रो तक ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए एस्ट्रो तक ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट Astrologer से।